फ्रीडम ऑफ स्पीच की बहस के बीच online video streaming site YouTube ने दी string नाम के एक चैनल की वीडियो को डिलीट कर दिया है। string नाम के इस चैनल ने हाल ही में greta Thunberg द्वारा गलती से सार्वजनिक की गई toolkit पर एक वीडियो बनाया था। video delete किए जाने की जानकारी खुद string ने अपने ट्विटर हैंडल से दी है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि YouTube द्वारा उनकी वीडियो को डिलीट कर दिया गया है। आपको बता दें कि string ने दावा किया था कि greta Thunberg द्वारा गलती से सार्वजनिक की गई toolkit पर वो एक वीडियो बनाने वाले हैं, जिसमें वो कई बड़े खुलासे करने वाले हैं। 9 फरवरी को शाम पाँच बजे उन्होंने वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड भी की थी, लेकिन इसके 24 घंटे के अंदर ही YouTube द्वारा इसे हटा दिया गया। आपको बता दें कि उनकी इस वीडियो का टाइटल था arrest Dhruv Rathee, Mohammad Zubair and Barkha. अपनी इस वीडियो के शुरुआत में उन्होंने कहा था कि उन्हें नहीं पता कि इस वीडियो के अपलोड होने के बाद वो जिंदा बचेंगे भी या नहीं। अगर उन्हें कुछ भी होता है तो इसके जिम्मेदार कुछ बड़े यूट्यूबर्स और छोटे-मोटे न्यूज़ पोर्टल्स होंगे। इसके बाद उन्होंने अपनी इस वीडियो में उन यूट्यूबर्स और न्यूज़ पोर्टल्स का नाम भी लिया था। इस वीडियो में उन्होंने बताया था कि कैसे Alt News, the Wire, Quint और कारवां मैगजीन जैसे न्यूज़ पोर्टल्स के पास greta Thunberg द्वारा गलती से सार्वजनिक की गई toolkit पहले से ही मौजूद थी और वे इसके अनुरूप काम भी कर रहे थे। कुछ लोगों का नाम लेते हुए अपनी इस वीडियो में string ने ये भी कहा था कि इन्हें तो फांसी पर लटका देना चाहिए। इस वीडियो के अपलोड होने के अगले ही दिन YouTube द्वारा ऑनलाइन हरासमेंट एंड बुलिंग के आरोप में इसे डिलीट कर दिया गया। लोगों का कहना है कि string ने अपने इस वीडियो में I can die, I will die और इफ़ आई डाई जैसे शब्दों का प्रयोग किया था, जो कि YouTube की पॉलिसी के अनुकूल नहीं है, इसलिए उनका video delete किया गया है। साथ ही कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने अपनी इस वीडियो में कुछ लोगों को अपनी होने वाली मौत का जिम्मेदार बताया था और इसीलिए YouTube द्वारा ऑनलाइन हरासमेंट एंड बुलिंग के अपराध में उनकी video delete की गई है। साथ ही साथ कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि क्योंकि उन्होंने अपनी इस वीडियो में एक यूट्यूबर का नाम लेते हुए कहा था कि उसे तो तुरंत फांसी पर लटका दिया जाना चाहिए, इसलिए YouTube ने उनकी video delete की। आपको बता दें कि string ने जिस यूट्यूबर का नाम अपनी वीडियो में लिया था उसके YouTube पर 40 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। वो जर्मनी में रहता है, उसकी एक गर्लफ्रेंड भी है और वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ व्लॉग्स भी बनाता है। खैर दोस्तों, आपको क्या लगता है YouTube ने उनकी वीडियो क्यों डिलीट की होगी? क्या अपनी वीडियो में मरने मारने जैसे शब्दों का इस्तेमाल किए जाने के कारण, कुछ लोगों को अपनी मौत का जिम्मेदार बताए जाने के कारण, या फिर अपनी वीडियो में एक यूट्यूबर की फांसी की कामना किए जाने के कारण? मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।